बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं Switch Port Security के बारे में, जिसमें हम देखेंगे कि हम नेटवर्क में लगे स्विच को किस तरह से सिक्योर कर सकते हैं। तो इसमें हम देखेंगे कि हम हमारे पास कौन-कौन से ऑप्शन अवेलेबल होते हैं अपने जो नेटवर्क के स्विच है उसके उसकी पोर्ट्स को सिक्योर करने के लिए, और हम अपनी वीडियो में कॉन्फ़िगरेशन करेंगे कि क्या-क्या और किस-किस मेथड के थ्रू हम अपना जो स्विच है उसको, उस स्विच की जो पोर्ट्स हैं हम उसको सिक्योर कर सकते हैं। तो चलते हैं वीडियो की तरफ और कॉन्फ़िगरेशन स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो स्विच है हमारा, उसकी मैंने जो कमांड लाइन है वो ओपन कर ली है। तो हमें सबसे पहले देखना ये होगा कि हमारे पास इस स्विच के ऊपर कितने इंटरफेस अवेलेबल हैं। तो उसके लिए कमांड देनी होगी शो इंटरफेस स्टेटस की। तो मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ शो इंटरफेस स्टेटस, और यहाँ पर देने के बाद आपको यहाँ पे ये शो कर रहा है कि हमारे पास यहाँ पर फोर इंटरफेसेस हैं ईथरनेट ज़ीरो स्लैश ज़ीरो से थ्री तक। तो हम अगर हम फॉर एग्जांपल अगर हमें ईथरनेट ज़ीरो स्लैश ज़ीरो पर ही Port Security इनेबल करनी है तो उसके लिए हमें करना क्या होगा कि जो भी हमारा पोर्ट होगा उसको सबसे पहले एक्सेस मोड में लाना होगा। तो क्या करना होगा, यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन, ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन मोड में जाते हैं और यहाँ पर हमारा इंटरफेस ईथरनेट ज़ीरो स्लैश ज़ीरो को लेते हैं और यहाँ पर इसको जो स्विच पोर्ट मोड करते हैं एक्सेस करते हैं, क्योंकि जो भी Port Security है वो ट्रंक पोर्ट पे नहीं लगती। तो यहाँ पे इसे हम एक्सेस करते हैं। एक्सेस करने के बाद जो इसकी जो मेजर कमांड है Port Security इनेबल करने के लिए इस पोर्ट के ऊपर, तो उसके लिए हम करते हैं switch port port security, switch port port security, और इसको यहाँ पर जब मैं कमांड दूंगा तो ये यहाँ पर एक्सेप्ट हो जाएगी। तो इसमें जो Switch Port Port Security है, यहाँ पे ये कमांड देना ज़रूरी होती है। इस पर जो Switch Port Security है वो इनेबल हो गई। इसके बाद हम फर्दर जो इसकी कमांड है वो देते हैं। तो दोबारा से Switch Port Port Security करते हैं और यहाँ पर हम क्वेश्चन मार्क करते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ ऑप्शन है, एजिंग है, मैक एड्रेस है और मैक्सिमम ओवालेशन। तो हम सबसे पहले मैक्सिमम को यूज़ करते हैं और मैक्सिमम के आगे आप देख सकते हैं वन से फोर ज़ीरो नाइन सेवन तक हमारे मैक्सिमम जो मैक एड्रेसेस हैं वो अलाउ हो सकते हैं एक पोर्ट के ऊपर। तो हम यहाँ पर टू कर देते हैं। तो यहाँ पर इस कमांड का मतलब ये होगा कि जो इस पोर्ट के ऊपर मैक्सिमम टू मैक एड्रेसेस ही अलाउ होंगे, इस कमांड का ये मतलब होगा। अब हम जाते हैं स्विच पोर्ट दोबारा से Switch Port Port Security करते हैं और दोबारा से यहाँ पर क्वेश्चन मार्क करते हैं। अब यहाँ पर मैक एड्रेसेस की कमांड देते हैं। अब स्विच पोर्ट जो हमने पहले इस पोर्ट के ऊपर दो मैक दो मैक एड्रेसेस मैक्सिमम यहाँ पे लर्न होंगे, उसके बाद तीसरा नहीं अलाउ होगा। उसके बाद अब मैक एड्रेस यहाँ पर हम क्वेश्चन मार्क करें तो यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन देता है कि आप यहाँ पे हार्ड कोडेड मैक एड्रेस भी यहाँ पे टाइप कर सकते हैं, यानी कि ए ए ए, और ये इस तरह से भी एक्सेप्ट कर लेगा। लेकिन और दूसरा हम कर सकते हैं स्टिकी। तो स्टिकी करना बेहतर होता है क्योंकि ये इस तरह से हमें याद नहीं रहता। तो यहाँ पे मैं स्टिकी कर लूँगा और यहाँ पर पहले स्टिकी का मतलब ये है कि पहले जो दो पोर्ट पहले जो दो मैक एड्रेसेस इस पोर्ट पे लर्न होंगे, वही इसके मैक एड्रेसेस होंगे और उसके बाद जो तीसरा मैक एड्रेस आएगा वो इस लर्न नहीं करेगा, इस पोर्ट के ऊपर वो एक्सेप्ट नहीं होगा। तो अब ये स्टिकी कमांड का क्या मतलब होगा? तो मतलब यही है कि जो लर्न हो जाएंगे पहले, जैसे दो मैक एड्रेसेस आएंगे, जैसी आर्प बनेगी तो जो मैक एड्रेसेस लर्न होंगे वो इस पोर्ट के ऊपर लर्न हो जाएंगे। अब ये कब तक रहेंगे? स्टिकी कमांड में दरअसल होता यह है कि ये रनिंग कॉन्फ़िगरेशन में ही रहते हैं, यानी कि अगर आप एक दफ़ा आपने ये सेव कर, अगर आपने रनिंग कॉन्फ़िगरेशन सेव कर ली तो अगर आप अपना स्विच रिस्टार्ट करेंगे तो वही मैक एड्रेसेस लर्न रहेंगे। अगर आपने रनिंग कॉन्फ़िगरेशन को सेव नहीं किया और रीस्टार्ट कर दिया तो फिर दो नए मैक एड्रेसेस भी, यानी कि अब जो भी नया स्विच के साथ जो भी डिवाइस कनेक्ट होगी तो वो उसको लर्न कर लेगा। तो ये ज़रूरी है कि आपको रनिंग कॉन्फ़िगरेशन मोड इसका जो है उसको सेव करना होगी, उसकी रनिंग कॉन्फ़िगरेशन सेव करनी होगी। तो ये है स्टिकी मोड जो हमारा स्टिकी है ये बताता है। उसके बाद हम हमारे पास जो दूसरा ऑप्शन है वो वायलेशन, यानी कि अगर कोई हमारे पास यानी कि कोई और जो मैक एड्रेसेस है वो आ जाता है तो वो क्या यहाँ पे वायलेशंस, क्या वायलेशन होगी, यानी कि अगर कोई और यानी कि दो से अलावा कोई तीसरा मैक एड्रेसेस आ रहा है तो उसमें क्या क्या हो सकता है, वो जो स्विच है वो क्या करेगा उस पोर्ट के ऊपर। तो यहाँ पर हमारे पास तीन ऑप्शन है वायलेशन के, यानी कि वायलेशन होगी तो एक पहला जो ऑप्शन है वो प्रोटेक्ट है, दूसरा रिस्ट्रिक्ट है और तीसरा शटडाउन है। अगर हम यहाँ पर पोर्ट पे प्रोटेक्ट इनेबल करेंगे तो उसमें क्या होगा कि सिंपली जो भी फ्रेम्स आएंगे मैक एड्रेस थ्री से तो वो उस मैक एड्रेस के जो फ्रेम्स हैं उसको ड्रॉप करेगा, सिंपल प्रोटेक्ट ये करेगा। लेकिन रिस्ट्रिक्ट क्या करता है, रिस्ट्रिक्ट ये करता है, ये ए, करता तो सेम यही है कि ये भी फ्रेम्स को ड्रॉप ही करता है, लेकिन एक और ये इसका एक फर्दर एक एलिमेंट ये है कि वो जो इसका काउंटर है उसके काउंटर को चलाता है, यानी कि इसके काउंटर होता है उसमें कितनी दफ़ा वायलेशंस होती हैं उस काउंटर को चलाता रहता है, यानी कि उसको रन करता है कि कितनी दफ़ा वायलेशंस इस स्विच पे इस पोर्ट के ऊपर हुई हैं। और तीसरा जो ऑप्शन है वो शट डाउन है। वो सिंपली क्या होता है कि अगर कोई वायलेशन होगी तो उस पोर्ट पे वो जो पोर्ट है वो शट डाउन हो जाएगा। शट डाउन में क्या होगा तो शट डाउन होने के बाद जो हमारा पोर्ट है वो एरर डिसेबल मोड पे चला जाएगा। तो हमें करना क्या होगा, उस पोर्ट को दोबारा से रनिंग में लाने के लिए उस पोर्ट पे जाना होगा, जो भी हमारा प्रॉब्लम होगा उसको रिजॉल्व करना होगा और शट डाउन की कमांड देने के बाद दोबारा से नो शट डाउन करना पड़ेगा, तो फिर हमारा जो पोर्ट है वो रनिंग में आ जाएगा। तो ये जो पोर्ट्स हैं, ये जो ऑप्शन है प्रोटेक्ट, रिस्ट्रिक्ट और शटडाउन, इनमें ये फ़र्क है। तो यहाँ पे मैं रिस्ट्रिक्ट कर लेता हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा बेहतर है। तो अब जो हमारा पोर्ट है इंटरफेस इथरनेट जीरो स्लैश जीरो, उसके ऊपर port security इनेबल हो गई है मैक्सिमम टू, यानी कि यहाँ पे मैक एड्रेसेस अलाउ होंगे और जो मैक एड्रेसेस स्टिकी होंगे, मतलब पहले जो दो मैक एड्रेस आएंगे वही इसके रह जाएंगे और उसके बाद हम उसको सेव कर देंगे रनिंग कॉन्फ़िगरेशन को, तो वो हमेशा के लिए वही दो मैक एड्रेसेस अलाउ होंगे उस पोर्ट के ऊपर। और अगर कोई और पोर्ट आता है किसी भी तरीके से, कोई भी मैक एड्रेसेस आते हैं, तो वायलेशन में क्या होगा, रिस्ट्रिक्ट हो जाएगा, उसके जो उसके अलावा जो भी मैक एड्रेस होंगे उसके फ्रेम ड्रॉप होंगे और काउंटर हमारा चला दिया जाएगा। तो आप काउंटर भी देखते हैं काउंटर कहाँ शो होता है। तो इसकी शो कमांड्स शो कमांड्स क्या होंगी, तो मैं शो कमांड्स यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पे इसको एंड करते हैं। और पहली जो शो कमांड है वो आपको पता है कि शो port security होगी। शो port security करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पर ईथरनेट ज़ीरो स्लैश ज़ीरो पर मैक्सिमम एड्रेसेस टू बता रहा है और यहाँ पर देखिए देख रहे हैं वायलेशन काउंट जो मैं आपको बता रहा था, जो रिस्ट्रिक्ट करता है वो इस सिक्योरिटी वायलेशन काउंट होता है और ये ज़ीरो है इस वक्त, और जो सिक्योरिटी एक्शन है वो रिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर ये हमें ये चीज़ें बता रहा है। और इसके बाद एक और जो कमांड बहुत अच्छी कमांड है उसको वो थोड़ा सा इसको शो port security और उसके साथ हम एड्रेस यहाँ पे अगर लिखें तो यहाँ पर ये एड्रेसेस की भी बताया था कि कौन कौन से मैक एड्रेसेस यहाँ पे लर्न है। तो मैंने पहले एक मैक एड्रेस दिया था और बाय मैंने इसको टाइप कर दिया था। तो पहला जो मैक एड्रेस है वो ये एक हार्ड कोडेड है और इसके अलावा एक जो मैक एड्रेस एक जो मैक एड्रेस होगा वो ही अलाउ होगा यहाँ पर, जो कि स्टिकी होगा। एक ही मैंने हार्ड कोडेड कर दिया था, पहले मैंने इस पर टाइप कर दिया था। तो ये यहाँ पर इंटरफेस इथरनेट ज़ीरो ज़ीरो स्लैश ज़ीरो पर ये यहाँ पर ये port security है। इसके अलावा अगर आपको स्पेसिफिक एक ही इंटरफेस की देखनी हो तो उसके लिए आपको करना होगा शो port security और आगे इंटरफेस ईथरनेट ज़ीरो स्लैश ज़ीरो। हम जब ये कमांड देंगे तो सिर्फ इंटरफेस ईथरनेट ज़ीरो स्लैश ज़ीरो की जो port security जो इनेबल हुई है वो यहाँ पर बता देगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारी port security है इस पर इनेबल है और जो वायलेशन मोड है वो रिस्ट्रिक्ट है, एजिंग टाइम बता रहा ज़ीरो है और यहाँ पर मैक्सिमम मैक एड्रेसेस आप देख सकते हैं टू है और टोटल मैक एड्रेसेस यहाँ पे वन है जो मैंने हार्ड कोडेड किया है ए ए ए, और जो स्टिकी मैक एड्रेस है वो अभी तक यहाँ पर नहीं आया और कॉन्फ़िगर्ड मैक एड्रेस ये वही है जो मैंने एक हार्ड कोडेड किया था। तो यहाँ पर दो मैक्सी दो मैक एड्रेसेस हैं और अलाउ है मैक्सिमम, एक मैंने दे चुका हूँ, कॉन्फ़िगर कर चुका हूँ और एक जो है वो स्टिकी के थ्रू आ जाएगा, जो भी डिवाइसेस के साथ कनेक्ट होगी वो यहाँ पर बता देगा। तो ये एक सिंपल सा ट्यूटोरियल था इसमें हम देखते हैं कि किस तरह से हम जो अपना switch है उसको सिक्योर कर सकते हैं। तो ये switch की port security के ऊपर ट्यूटोरियल था। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।